Hello student, second class maths के अंदर अपने सब्ट्रैक्शन पढ़ चुके हैं, कैरी वाले भी पढ़ चुके हैं। अब अपने को नेक्स्ट क्या पढ़ना है, subtraction and check the answer. अपने को सब्ट्रैक्शन करने के बाद उसका जो आंसर है उसको अपने चेक करना है, क्योंकि ये पता चल जाए ताकि ये सही है या गलत है। देखिए स्टूडेंट्स, टेंस और वंस टू डिजिट वाले अपने को पहले सब्ट्रैक्शन करने हैं। टेंस की प्लेस पर क्या आएगा, नाइन, और वंस की प्लेस पे टू, फिर टेंस की प्लेस पे फोर और फाइव। अब इसको माइनस करेंगे, टू में से फाइव नहीं निकलते हैं तो यहाँ से वन लेंगे, तो ये टेंस की डिजिट बन जाएगा ट्वेल्व। ट्वेल्व में से फाइव गए सेवन। फिर देखिए यहाँ पे क्या बचता है, एट। एट में से फोर गए फोर। अब अब अपने इसको चेक करेंगे। देखो स्टूडेंट्स, इन दोनों में से जो डिजिट थी नाइन्टी टू और फोर्टी फाइव, इन दोनों में से जो डिजिट छोटी है, कौन सी डिजिट छोटी है इन दोनों में से, फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव अपने फोर इधर फाइव इधर लिख देंगे और जो आंसर आया उसको लिख देंगे फोर्टी सेवन। अब अपने को एक बात ध्यान रखनी है, अगर अपने माइनस को चेक कर रहे हैं, इस माइनस का आंसर चेक कर रहे हैं, तो अपने को चेक करने के लिए इसको प्लस करना होगा। फाइव और सेवन ट्वेल्व, वन कैरी, फोर और four eight, one nine, ninety two, मतलब नाइन्टी टू ये डिजिट आ गई। जो डिजिट अपने नहीं लिखी थी वो डिजिट आ गई, इसका मतलब ये आंसर अपना बिल्कुल सही है, forty seven, right answer forty seven. Next देखिए, एक और बता देती हूँ आपको, फिफ्टी सिक्स और सेकंड डिजिट क्या है, नाइनटीन, नाइनटीन ऐसे लिख देंगे। फाइव टेंस की प्लेस पे, वंस की प्लेस पे सिक्स और वन टेंस की प्लेस पे और, और वंस की प्लेस पे नाइन। सिक्स में से नाइन नहीं निकलते हैं तो अपने को क्या करना होगा, इधर से वन इधर लेंगे, ये सिक्सटीन हो जाएगा और ये वन कम फोर। सिक्सटीन में से नाइन गए कितने बचते हैं, सिक्सटीन में से नाइन गए फाइव, सिक्सटीन में से नाइन गए कितने बचते हैं बताइए। हाँ, सिक्सटीन में से अगर नाइन निकालेंगे तो सेवन बचेंगे। कितने बचेंगे, सेवन। राइट आंसर आएगा सेवन। और इधर बचता है फोर, तो फोर में से वन गए थ्री, तो आंसर क्या आया, थर्टी सेवन। अब अपने को ये चेक करना है कि थर्टी सेवन सही है क्या। कैसे चेक करेंगे थर्टी सेवन? थर्टी सेवन को चेक करने के लिए वही फॉर्मूला अपनाएंगे। फिफ्टी सिक्स और नाइनटीन में से छोटा कौन है, नाइनटीन, तो यहाँ लिख देंगे वन और यहाँ लिख देंगे नाइन। आंसर क्या आया था, थर्टी सेवन प्लस।
सेवन और नाइन कितने होते हैं? Sixteen. One carry. Three four five. क्या है आंसर? फिफ्टी सिक्स, जो कि अपने यहाँ नहीं लिखा था, जो बड़ा था फिफ्टी सिक्स, वो आंसर यहाँ आ गया। इसका मतलब राइट है ये thirty seven right answer, right answer thirty seven. तो स्टूडेंट्स थर्ड और फोर्थ आपको सेल्फ करना है, खुद करना है इसकी प्रैक्टिस के लिए। एक थ्री डिजिट का मैं आपको और बता देती हूँ, हंड्रेड टेंस वंस वाला। हंड्रेड थ्री डिजिट का है इसलिए अपने को हंड्रेड टेंस और वंस तीनों लिखने हैं, ठीक है। टू सिक्सटी फाइव और नीचे लिख दिया, इसमें हंड्रेड की प्लेस पे कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे अपने सिंबल लगा देंगे और ट्वेंटी नाइन। फिफ्टीन में से नाइन, फाइव में से नाइन नहीं निकलता है, इधर से वन लिया, इधर हो गया फिफ्टीन, इधर हो गया फाइव। फिफ्टीन में से नाइन गए सिक्स और इधर फाइव में से टू गए थ्री और इधर बचता है टू। अब इसका चेक करने के लिए अपने को क्या करना होगा, इन दोनों में से छोटा कौन है? ट्वेंटी नाइन। कैसे भी लिख दीजिए, ट्वेंटी नाइन में हंड्रेड की प्लेस पे कुछ भी नहीं है तो ऐसे लिख दो ट्वेंटी नाइन, और यहाँ हंड्रेड की प्लेस पे है तो इधर लिखो सिक्स, थ्री और टू। स्टूडेंट्स एक बात ध्यान रखना, हमेशा डिजिट वन से लिखना स्टार्ट करते हैं, यहाँ से लिखोगे तो गलत हो जाएगा। अब देखिए अगर आप इसको यहाँ से लिखते तो यहाँ तो आप टू लिख देते, यहाँ नाइन लिख देते, वंस की प्लेस बिल्कुल खाली रह जाती। नाइन और सिक्स कितने होते हैं? Fifteen. One carry, three four five और सिक्स, यहाँ लिखेंगे सिक्स, यहाँ लिखेंगे टू का टू। तो आंसर टू सिक्सटी फाइव जो कि अपने ये डिजिट थी टू सिक्सटी फाइव, इसका मतलब अपना ये टू थर्टी सिक्स आंसर बिल्कुल सही है। चेकिंग करनी है अपने को, ये चेक कर लिया आपने। नेक्स्ट है हंड्रेड टेंस वंस, इन दोनों में भी हंड्रेड की डिजिट है, इसमें भी है, तो अपने को दोनों ये पूरा फिल करना है पहले। फिर थ्री में से सेवन नहीं निकलता है तो इधर अपने वन लिया, यहाँ बचेगा ज़ीरो, यहाँ हो जाएगा थर्टीन। थर्टीन में से सेवन गए, कितने बचते हैं? सिक्स। और इधर इधर अपने क्या करेंगे, अब आपने नेक्स्ट ध्यान से देखना स्टूडेंट्स, इसके अंदर कुछ अलग है। अब अपने क्या, यहाँ ज़ीरो बचता है और यहाँ पर अपने थर्टीन हो गया, वही थर्टीन में से सेवन गए, कितने बचते हैं? सिक्स। लेकिन यहाँ पर अब ज़ीरो है, ज़ीरो का एट में से नहीं निकलता है, वापस यहाँ से भी अपने ले सकते हैं, यहाँ से लेंगे तो यहाँ थ्री और यहाँ टेन। अब टेन में से एट गए टू और यहाँ थ्री में से वन गए टू तो आंसर आया टू टू सिक्स। अब इसको चेक करना है तो कैसे चेक करेंगे? वही फॉर्मूला, छोटी डिजिट कौन सी है? One eight seven. Answer क्या आया था? Two two six. अब इसको प्लस कीजिए। सिक्स और सेवन कितने होते हैं? थर्टीन। कितने होते हैं? थर्टीन। वन इधर आ जाएगा। Eight nine ten eleven. Eleven का वन इधर और वन इधर। अब देखिए two three four, four hundred thirteen, जो कि अपने फ़र्स्ट डिजिट थी फोर हंड्रेड थर्टीन। इसका मतलब ये आंसर अपना बिल्कुल सही है। तो स्टूडेंट सेवन नंबर क्वेश्चन आपको सेल्फ करना है। मैंने थ्री क्वेश्चन आपको खुद करने के लिए दिए हैं, बाकी मैंने आपको करवाए, करवा दिए हैं। अब स्टूडेंट्स एक बात है जो ध्यान देने के लिए है, बड़ी ध्यान की बात है। आप देखिए पेज नंबर सिक्सटी एट आपकी बुक का, बुक का आपका पेज नंबर सिक्सटी एट, जिसके अंदर ये वाला क्वेश्चन जो मैंने अभी आपको करवाया है, subtraction and check the answer, इसके अंदर आपको पूरा फिल करके ये वाला करना है। और इसके अंदर ये देखिए आपका ये गलत आया है, चेकिंग के अंदर ये जो सिंबल दे रखा है इसने सब माइनस के दे रखे हैं, लेकिन इसके अंदर आपको सिंबल कौन सा लगाना है, आपको प्लस का लगाना है। सबके अंदर आपका ये गलत प्रिंट हो गया है, माइनस का सिंबल आया है, लेकिन चेकिंग के अंदर आपको इसके सब प्लस कर देना है। और आपको बुक और नोटबुक दोनों में ये वाले सेवन क्वेश्चन करने हैं। Okay students, bye.